Hello everyone, welcome back to my channel on CDP Mentor by Radhika. So today's topic is sub stages of sensory motor stage. मैंने आपको बहुत ही अच्छे से jean Piaget जी की पूरी थ्योरी करवा चुकी हूँ और मैंने आपको बताया था जो jean Piaget हैं उन्होंने जो अपनी थ्योरी के अंदर जो Stages दिए उन्होंने फोर Stages दिए हैं, ठीक है। कितनी Stages दी हैं jean Piaget ने अपनी थ्योरी के अंदर? फोर Stages दी हैं, ठीक है। First one is sensory motor stage, then pre operational stage, then concrete operational stage and then formal operational stage. और मैंने आपको ये बताया था जो jean Piaget ने फर्स्ट स्टेज दी है that is sensory motor stage, that is sensory motor stage, उसकी और सिक्स सब Stages हैं। कितनी Stages है उसकी? और सिक्स सब Stages हैं। ये मैं आपको पहले भी डिस्कस कर चुकी हूँ कि मैं उसकी जो वीडियो है छोटी सी वीडियो एक रिकॉर्ड करके बता दूंगी आपको। जो फर्स्ट स्टेज है उसकी और सिक्स सब Stages है। तो अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। तो sensory motor stage की सब Stages पढ़ते हैं। तो पहली जो सब स्टेज है वो है आपकी रिफ्लेक्सेस यानी कि प्रतिवर्ती क्रियाएं। सेकंड है आपकी प्राइमरी सर्कुलर रिएक्शंस यानी कि प्राथमिक वृत्तीय प्रतिक्रियाएं। थर्ड आपकी जो सब स्टेज है वो है secondary circular reactions. Fourth one जो है वो है आपकी coordination of secondary circular reactions. Next जो आपकी फिफ्थ है वो है tertiary circular reactions and the last one is mental representation यानी कि आरंभिक मानसिक प्रक्रिया, ठीक है। तो फर्स्ट आज कर, फर्स्ट स्टार्ट करते हैं। जो आपकी फर्स्ट सब स्टेज है उसका नाम है रिफ्लेक्सेस यानी कि प्रतिवर्ती क्रियाएं। इसका जो टाइम ड्यूरेशन रहता है वो रहता है आपका बर्थ से लेके वन मंथ, ठीक है। बर्थ से लेके वन मंथ तक। आपको थोड़ा सा ये भी याद रखना पड़ेगा क्योंकि मैंने पिछले वर्ष के जो है क्वेश्चन पेपर देखे हैं तो उसमें पूछ लेते हैं कभी-कभी कि मेंटल जो आपका मेंटल रिप्रेजेंटेशन है उसका टाइम ड्यूरेशन कब से कब तक होता है, ठीक है। तो जो रिफ्लेक्सेस है, वैसे रिफ्लेक्सेस तो क्वेश्चन बनेगा नहीं, इतना डीप नहीं जाता वो, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेज जो है आपकी, जो फर्स्ट सब स्टेज है फर्स्ट स्टेज की, यहाँ पे जो स्कीमाज होते हैं वो क्या होता है, बाय बर्थ होते हैं। क्या होते हैं, जन्मजात होते हैं। जैसे कि सकिंग है, यॉर्निंग है, ग्रेस्पिंग रिफ्लेक्सेस है, ठीक है। सकिंग है, यॉर्निंग है, ग्रेस्पिंग रिफ्लेक्सेस है। ये जितने भी रिफ्लेक्सेस आप देख रहे हो सारे क्या होते हैं, जन्मजात होते हैं, यानी कि बाय बर्थ होते हैं, यानी कि ये सारी चीज़ें बच्चों को सिखाई नहीं जाती है रिफ्लेक्सेस। आपने देखा होगा छोटा बच्चा जब सकिंग करता है, यॉर्निंग करता है, तो क्या उसे ये चीज़ सिखाई जाती है बेटा ऐसे सकिंग करते हैं, ऐसे यॉर्निंग करते हैं? नहीं। तो ये जितने भी स्कीमाज हैं, ये जो रिफ्लेक्सेस हैं, ये बच्चे में क्या होते हैं, जन्मजात होते हैं, ठीक है। बच्चे में ग्रास्पिंग रिफ्लेक्सेस भी होते हैं। अब जैसे आप इसको एग्जाम्पल के तौर पर समझो, आपने देखा होगा ना एक छोटा बच्चा होता है, अगर आप उसके लिप्स के पास कुछ भी टच करते हो तो वो उसको सक करने लग जाता है। चाहे आप अपनी फिंगर टच करो या कुछ भी अगर आप टच करते हो बेबी के लिप्स के पास, ठीक है ना, तो वो क्या है बच्चा उसी एरिया को, पर्टिकुलर उस एरिया को क्या है, सक करने लग जाता है। तो ये जो रिफ्लेक्सेस है बच्चे के अंदर, ये क्या है, सारे जन्मजात होते हैं, बाय बर्थ होते हैं, ये जो स्कीमा होता है बच्चे के अंदर।
सेकेंड स्टप सब स्टेज है आपकी प्राइमरी सर्कुलर रिएक्शंस यानी कि प्राथमिक वृत्तीय प्रतिक्रियाएं। इसका जो टाइम ड्यूरेशन होता है आपका वो है वन टू फोर मंथ्स। कितना होगा? प्राइमरी सर्कुलर रिएक्शन यानी कि प्राथमिक वृत्तीय प्रतिक्रियाएं का जो आपकी अवधि होगी वो होगी आपकी एक माह से लेके चार माह तक। अब इसमें क्या है बच्चे, सिंपल मोटर एक्शंस करता है। क्या करता है बच्चे? सिंपल मोटर एक्शंस करता है। अब देखो बच्चा क्या है, अपनी जो भी अपनी भावनाएं या जो भी उसको कुछ भी व्यक्त करना वो व्यक्त नहीं कर पाएगा अभी। क्यों? क्योंकि बच्चा अभी छोटा है, इन्फेंसी स्टेज में है, अभी उसको प्रॉपरली लैंग्वेज भी नहीं आई है, तो वो अपने विचारों को कैसे अभी व्यक्त करेगा, कैसे व्यक्त करेगा? तो क्या करेगा बच्चा, मोटर एक्शंस करेगा। क्या करेगा बच्चा? मोटर एक्शंस करेगा, centred around the infant's own body. यानी कि आप ये समझो सबसे पहले ये जो प्राथमिक वृत्तीय प्रतिक्रिया यानी जो प्राइमरी सर्कुलर रिएक्शंस है, यहाँ पे जो सर्कुलर है ना, इसका मीनिंग क्या होता है? देखो सर्कुलर का मीनिंग होता है रिपीट करना। क्या होता है? रिपीट करना। मेरा पेन भी धोखा दे जाता है कभी कभी। तो क्या होता है सर्कुलर का मतलब क्या होता है? रिपीटेड एक्शन। तो यानी कि जो बच्चा है, अभी छोटा बच्चा है, एक माह से लेकर चार माह का बच्चा है, तो यहाँ पे क्या है बच्चे बहुत ज़्यादा मोटर एक्शंस करेगा बट अपनी ही बॉडी में करेगा। जैसे बच्चा क्या है अपना अंगूठा चूसता है, अपने पैर का अंगूठा चूसने लग जाता है, तो जितने भी बच्चे एक्शंस कर रहे हैं, मोटर एक्शंस कर रहे हैं, वो अपनी खुद की ही बॉडी में करता है। अपने हाथ हिलाना डुलाना, ये सारी चीज़ें बच्चे क्या करता है अपनी ही बॉडी में करते हैं। इन्फेंट्स ओन बॉडी, अपने ही शरीर के कुछ अंगों को बार बार हिलाना ढुलाना, अंगूठा चूसना, पैर का अंगूठा बच्चा लेके चूस लेता है, जैसे आपको इमेज में दिख रहा होगा। तो ये क्या है बच्चे का प्राइमरी सर्कुलर रिएक्शंस, यानी कि प्राइमरी जो सबसे पहले जो बच्चा एक्शंस करेगा वो क्या करता है, रिपीटेड एक्शंस करता है, बट अपनी खुद की ही बॉडी में साथ करेगा, ये नहीं कि किसी और के साथ, अपनी ही बॉडी में करेगा। अब देखो थर्ड सब स्टेज में सुनो, थर्ड सब स्टेज का नाम है सेकेंडरी सर्कुलर रिएक्शंस, यानी कि द्वितीय वृत्तीय प्रतिक्रियाएं। इसका जो अवधि होगी, इसका जो टाइम ड्यूरेशन होगा वो होगा आपका फोर टू एट मंथ्स। अब इसमें क्या है, बच्चा ऑब्जेक्ट्स को मैनिपुलेट करता है, ठीक है, यानी कि वस्तुओं को परिचालित करता है, जैसे कि चीज़ों को उलटना पुलटना, तोड़ना फोड़ना, हिलाना डुलाना करेगा। अभी क्या था, जो सेकंड स्टेप स्टेज थी वहाँ पे बच्चा क्या कर रहा था, खुद से ही अपनी बॉडी को हिलाना डुलाना कर रहा था, ठीक है, एक्शंस कर रहा था अपनी खुद की बॉडी में। अब क्या है, बच्चा ऑब्जेक्ट्स को मैनिपुलेट करना स्टार्ट कर देता है, चीज़ों को खुद उलटना पुलटना करेगा। आपको दिख रहा है जैसे कि ये रैटल बच्चे को दे दो, कैसे उसे हिलाता डुलाता रहता है बच्चा, उसी के साथ खेलता रहता है। पहले अपनी बॉडी के साथ खेलेगा, अब बच्चा क्या है ऑब्जेक्ट्स के साथ खेलने लगता है, उसको हिलाएगा डुलाएगा, जैसे आपको दिख रहा होगा छोटा बच्चा क्या कर रहा है, ठीक है। Actions aimed at repeating interesting effects in the surrounding, यानी कि फिर से वही है सेकेंडरी सर्कुलर रिएक्शन, यानी कि बच्चा क्या करेगा, आप ऑब्जेक्ट्स के साथ रिपीटेशन में वो वाले काम सारे करेगा, ठीक है। परिवेश में दिलचस्प प्रभावों को दोहराने के उद्देश्य से ही की जाने वाली सारी प्रक्रियाएं करेगा बच्चा, ठीक है। तो बच्चा क्या करेगा, ऑब्जेक्ट्स के साथ हिलाना डुलाना बार बार वही चीज़ करेगा जिसमें उसे इंटरेस्ट आ रहा है।
सो फोर्थ सब स्टेज हमारी coordination of secondary circular reaction, यानी कि अनुक्रियाओं के बीच समन्वयता, और इसका जो टाइम ड्यूरेशन होगा वो होगा एटीन टू ट्वेल्व मंथ्स। क्या होगा? एटीन टू ट्वेल्व मंथ्स। अब यहाँ पे क्या है, कोऑर्डिनेशन बन रहा है बच्चे के बीच में, क्या बनेगा बच्चे में, कोऑर्डिनेशन आएगा। अब यहाँ पे क्या है, बच्चा गोल डायरेक्टेड बिहेवियर करता है, यानी कि लक्ष्य निर्धारित कार्य, जो हम सब जो हम फर्स्ट स्टेज में पढ़ते हैं ना, sensory motor stage की जो करेक्टरिस्टिक्स पढ़ते हैं कि बच्चे में गोल डायरेक्टेड बिहेवियर आ जाता है, यानी कि अब बच्चे का आई हैंड कोऑर्डिनेशन बन रहा है, ठीक है, यानी कि बच्चा अब क्या है, लक्ष्य निर्धारित कार्य करेगा। अब यहाँ पे बच्चे जितने भी कार्य करता है ना, <clears throat> फर्स्ट सेकेंड थर्ड सब स्टेज में क्या था कि बच्चा <clears throat> इंटेंशनली नहीं कर रहा था, बट इस स्टेज में क्या है, बच्चा जो भी <coughs> सॉरी बच्चा जो भी कार्य करेगा वो सारे क्या होंगे, इंटेंशनली होंगे, यानी कि आप सारे बच्चे बच्चा सारे कार्य जो भी करेगा जान पूछ कर करेगा, सारे जो काम करेगा वो लक्ष्य निर्धारित करेगा। यानी कि सपोज दूर कोई बॉल पड़ी है, दूर कोई भी रिमोट पड़ा है, फ़ोन पड़ा है, बच्चे ने देख लिया तो वो उसके पास जाएगा, उसका आई हैंड कोऑर्डिनेशन बन गया। अब क्या है, बच्चा लक्ष्य निर्धारित कार्य करेगा, अब वो उस ऑब्जेक्ट के पास जाने की कोशिश करेगा, चाहे वो उसके दूर ही क्यों ना हो, तो वहाँ तक वो रेंगते रेंगते क्रॉल करते हुए बच्चा वहाँ पे पहुँच जाएगा। तो क्या है, ये लक्ष्य निर्धारित कार्य कहलाता है। बच्चे को जो चीज़ चाहिए जहाँ उसे पहुँचना है वो वहाँ पे जाएगा, चाहे आप उसे जो मर्जी बोल लो। सो फिफ्थ सब स्टेज हमारी टर्शरी सर्कुलर रिएक्शंस, यानी कि तृतीय वृत्तीय प्रतिक्रियाएं। इसका जो टाइम ड्यूरेशन रहता है वो है आपका ट्वेल्व टू एटीन मंथ्स। क्या है, बारह माह से लेके अठारह माह तक। अब यहाँ पे क्या है, बच्चा एक्सपेरिमेंटेशन बिगिंस कर देता है, छोटे छोटे एक्सपेरिमेंट करेगा बच्चा, ठीक है। आपको याद है ना पियाजे जी ने क्या बोला था कि बच्चे जो है नन्हे वैज्ञानिक है, बच्चे अपने ज्ञान का निर्माण खुद से करते हैं। तो ये वो स्टेज है जहाँ क्या है, बच्चे एक्सपेरिमेंटेशन बिगिन कर देते हैं, एक्सपेरिमेंट करना बच्चा स्टार्ट कर देता है। और क्या है, बच्चा यहाँ पे ट्रायल एंड एरर शो करता है। अब यहाँ पे ये थॉर्नडाइक वाली बात मत लेकर आना, पियाजे ने भी अपनी स्टेज में ये चीज़ बताई है। बच्चा यहाँ पे क्या करेगा, ट्रायल एंड एरर शो करता है। जैसे कि हम करते हैं ना मैथ्स में, पहले ट्राई करा नहीं हुआ, फिर मतलब हमने ट्राई करा उसमें एरर आ गया, फिर हम दोबारा से ट्राई करते हैं, फिर उसमें एरर आ गया, फिर हम दोबारा से ट्राई करते हैं। तो यहाँ पे क्या है, इस स्टेज में, इस सब स्टेज में बच्चा क्या है, ट्रायल एंड एरर शो करता है, ठीक है। इतना क्लियर होगा। इसमें आपको दो चीज़ें याद रखनी है, बच्चा के एक्सपेरिमेंटेशन बिगिन कर देता है टर्शरी वाली स्टेज में, और ट्रायल एंड एरर यहाँ पे शो होता है। जैसे कि एग्जांपल देखिए, अगर मैं आपको बताऊँ, जैसे कि बच्चा खड़ा होता है, ठीक है, खड़े होने की कोशिश करता है, चलने की कोशिश करता है, तो बार बार बच्चा गिरता रहता है। तो ये क्या है, ट्रायल एंड एरर शो करता है और यहाँ पे एक्सपेरिमेंटेशन बच्चा बिगिन कर देता है। सो लास्ट सब स्टेज पे आते हैं, वो है मेंटल रिप्रेजेंटेशन। इस पे आपका क्वेश्चन आ चुका है, बहुत बार आ चुका है, ठीक है। या तो सीधा सीधा आपसे ड्यूरेशन ही पूछ लेगा, और ये मैंने आपको पहले भी बता चुकी हूँ, ठीक है, कि बच्चे में प्रॉपरली जो ऑब्जेक्ट परमानेंस आता है ना, वस्तु स्थायित्व, ठीक है, क्या आता है, जो बच्चे में प्रॉपरली वस्तु स्थायित्व आता है।
वो इस स्टेज में आता है प्रॉपरली। अगर आपसे पूछे ना कि बच्चे में प्रॉपरली ऑब्जेक्ट परमानेंस कब आ जाता है, वो आता है 18 माह से लेके 24 माह तक, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, इस सब स्टेज में क्या है, बच्चे में मेंटल रिप्रेजेंटेशन आ जाता है, यानी कि बच्चा मेंटली अब चीज़ों को रिप्रेजेंट करना स्टार्ट कर देता है, यानी कि अपने माइंड में वो मेंटली उन चीज़ों का, उनकी पिक्चर, उनकी इमेजेस को रिप्रेजेंट करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। सपोज जैसे कि कोई भी बच्चे से पूछे अच्छा बताओ हॉर्स कैसा दिखता है, हॉर्स की आवाज़ कैसी होती है, ज़ीब्रा कैसे दिखता है, ये सारी चीज़ें क्या है बच्चे के माइंड में जो है वो पिक्चर है वो फिक्स हो गई। अब आपसे कुछ भी पूछ लो वो बता देगा, यानी कि अब वो अपने माइंड में चीज़ों को रिप्रेजेंट करने लगा है। तो यहाँ पे बच्चे की मेंटल रिप्रेजेंटेशन आ जाती है और बच्चे में प्रॉपरली ऑब्जेक्ट परमानेंस आ जाता है डेढ़ से लेके दो वर्ष तक के बच्चों में, ठीक है। अठारह से लेके चौबीस माह का मतलब क्या होगा, डेढ़ से दो साल आप मान लीजिए, ठीक है। तो बच्चे में प्रॉपरली ऑब्जेक्ट परमानेंस आ जाता है। और ये जो स्टेज है इसका नाम है अर्ली मेंटल रिप्रेजेंटेशन, यानी कि आरंभिक मानसिक प्रतिक्रिया है। यहाँ पे क्या है, मानसिक प्रतिक्रियाएं बच्चे में स्टार्ट हो जाती है। बट कभी अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि प्रॉपरली कब आएगा मेंटल रिप्रेजेंटेशन और वहाँ पे sensory motor stage ना हो, प्री ऑपरेशनल लिखा हो, तो आप प्री ऑपरेशनल पे टिक करना, ठीक है। यहाँ पे जो है इस सिक्स सब स्टेज में बच्चे का मेंटल रिप्रेजेंटेशन स्टार्ट हो जाता है। बट अगर हम प्रॉपरली की बात करें, एकदम एडवांस रूप में कब आता है, तो वो प्री ऑपरेशनल स्टेज में आता है, ठीक है। तो I hope so सबको अच्छे से सारे टॉपिक्स जो मतलब सारे जितने भी पॉइंट्स हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वो सबको समझ आए होंगे अच्छे से। कोई भी डाउट हो तो टेलीग्राम पे मैसेज करके पूछ लेना। बाकी वीडियो पसंद आए हो आप सबको तो लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें। इसका जो पीडीएफ है मैं telegram channel पे डाल दूंगी। telegram channel का नाम है C D P slash Peda Mentor, ठीक है। बाकी जो बच्चे नए हैं वीडियो देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आप लोग, ठीक है। तो till then bye bye, take care. Video देखा करो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर किया करो, ठीक है ना। बाकी जो बच्चे हैं वो सब्सक्राइब करते नहीं हैं, ठीक है। तो मिलते हैं कल की क्लास में। जो मेरा नेक्स्ट टॉपिक होगा वो मैं आपको करवाऊंगी N C F two thousand five का टॉपिक करवाऊंगी, यानी कि स्टार्ट करेंगे आज़ादी के बाद की जो नीतियाँ हैं, ठीक है, जो कमीशंस बने हैं उनमें जो प्रावधान हुए हैं, ठीक है, ये सारा हम डिस्कशन करेंगे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। चलिए बाय बाय, टेक केयर।